कुमारी शेलजा जी, चरंदास मांत जी, उमेश पतेल जी, प्रितम सिंग जी, कॉंग्रेस पार्थी के स्केज पर सीनियर नेता, भाई और बहनो, प्यारे कारे करताओ, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब के यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार. मूड कैसा है आपका? फिट है? आपने मोदी जी का आज भाशन देखा? मोदी जी कहते हैं, सुनिये बात सुनिये, मज़ेदार बात सुनिये. मोदी जी भाशन में कहते हैं, हिंदुस्तान में कोई जात नहीं है, सिरफ गरीब है. मोदी जी अगर हिंदुस्तान में कोई जात नहीं है और सिर्फ गरीब है तो आप अपने आपको 24 गंटा OBC क्यों कहते हो और नरेंद्र मोदी जी ये भी मुझे बता दो आपने OBC का नाम प्रयोग करके बहुत फाइदा उठाया देश के प्रधान मंत्री बन गए करोनों रुपएगे आप सूट पहनते हो 24 गंटा हवाई जाज में उड़ते हो तो OBC शब्द का आपने प्रयोग किया और आज अप अपने भाशन में कहते हो कि हिंदुस्तान में कोई जात नहीं मतलब जब आपके लोग मध्यप्रदेश में आदिवासी युवाँ पर पिशाप करते हैं और उसका वीडियो लेके वाइरल करते हैं तो वो व्यक्ति जिस पर पिशाप किया गया उसके कोई जात नहीं है वो आदिवासी नहीं है वो गरीब है जब किसी दलित बच्चे को मारा जाता है हजारों सालों से दलितों को इस देश में लोगों को चूने नहीं देते थे उनको आज उसका नाम दलित नहीं रहा आप उपीसी के बात करते हो दलितों की बात करते हो अदिवासीों की बात करते हो और अपने भाशन में आज कहते हैं उन्दुस्तान में जाती नहीं मोधी जी आप दरिये मत आप एक काम कीजिए जाती जर्मगरना के बारे में देश को बता दीजिए भाईयों और बेनों यहाँ जो हमारे पिछले वर्क के लोग है आज नरेंद्र मोदी जी ने कहा है कि इस देश में कोई जात नहीं है मैं आज आपको खास्तोर से आपके जो युवाँ है जिससे ये देश रोज उनका भविश्य चोरी कर रहा है मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ नरेंद्र मोदी जी ने ओपिस ही शब्द का प्रयोग किया प्रधान मंत्री बने 24 गंटा देश से कहे मैं OBC हूँ मैं OBC हूँ मैं OBC हूँ मगर जब OBC की मदद करने का समय आया जाती जर्म करना करवाने का समय आया हिंदुस्तान में कितने OBC है वो आंकरा देश के सामने रखने का समय आया तो प्रधान मंत्री कहते हिंदुस्तान में जात नहीं है OBC कुछ नहीं है भाईयों और बहनों एक बात समझिए हिंदुस्तान को MP नहीं चलाते हिंदुस्तान को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी 90 अपसरों के साथ मिलकर चलाते है आपने ताली बजाई मतलब आप गहराई समझ गए बात की मतलब सवाल यह उठता है नरेंद्र मोधी जी और 90 लोग I.S के अफसर I.F.S के अफसर यह लोग चलाते है अब मैंने सवाल पूचा नरेंद्र मोधी से पूचा नरेंद्र मोधी जी आप O.B.C के बात करते हो मुझे बताओ 90 अपसरों में से O.B.C अपसर कितने है नरेंद्र मोधी उस दिन से O.B.C शब्द का प्रयोग करना बंद कर दी है आज इतनी शर्म की बात है आज प्रदान मंत्री देश तो कहता है कि O.B.C से शब्द का कोई मतलव ही नहीं है हिंदुस्तान में जाती नहीं है सिर्फ गरीब है नरेंद्र मोधी जी गरीबों की क्या जात है गरीब दलत है गरीब पिछ्रे है गरीब आदिवासी है ये गरीब है आप शब्दों के पीछे मत छुपो आप देश को बताओ जाती जन गरना कब करने जा रहे हो अब भाईयों और बेहनों 90 लोग इस देश तो चलाते है नरेंद्र मोधी और 90 लोग प्रधान मंत्री करौर उपेगा सूट पहनते है आप देख लीजिए आपको एक ऐसा नहीं ऐसा दिन नहीं मिलेगा पिछले दस सालों में अगर नरेंद्र मोधी ने एक कपड़ा एक कपड़ा दो बार पहन लिया हो मुझे दिखा दो नरेंद्र मोधी अपने आपको ओभी सी कहते है दस साल में उन्हें एक कपड़ा दो बार नहीं पहना आप मेंसे कोई एक व्यक्ति है जिसने दस साल हर रोज अपना खपड़ा बदला हो एक व्यक्ति है यहाँ पे एक नहीं है बाईयों और बेहनों नरेंद्र मोधी और नब्बे लोग इस देश को चलाते हैं बजट का हर एक रुपिया हर एक पैसा नरेंद्र मोधी और यह नब्बे लोग डिसाइड करते हैं अभी वास्चियों के लिए कितना पैसा आएगा नब्बे लोग नरेंद्र मोधी आपकी शिक्षा में कितना पैसा जाएगा नब्बे लोग नरेंद्र मोधी कितने बज़ेट का पैसा जाएगा 90 लोग नरेंडर मोदी अब राहूल गांदी पूछ रहा है 90 लोगों में से OBC कितने गलत कितने आदिवासी कितने और जैसे मैंने ये सवाल पूछा नरेंडर मोदी कहता है जाती कुछ नहीं हिंदुस्तान में बाईयों और बहनों 90 में से 3 OBC तीन आदिवासी पिर से सुन लीजिए 90 में से 3 OBC तीन आदिवासी और मज़े की बात सुनिए अगर हिंदुस्तान के बजट में 100 रुपे खर्च किये जाते हैं 100 में से 5 रुपिय का निर्ने OBC अपसर लेते हैं हिंदुस्तान की सरकार लाखो करोर रुपे खर्च करती है OBC अपसर सिरफ 5 प्रस्थिषद बजट का पैसा के बारे में निर्ने लेती है अब यहां पर OBC लोग युवा चोक गए होंगे हमारी आबादी 5 परसंट तो नहीं है OBC के अबादी 50 परसंट से कम नहीं है तो अगर OBC के अबादी 50 परसंट से कम नहीं है तो पिर उनके हिस्सेदारी 5 परसंट क्यूं है नरेन नमोदी जी पहला सवाल दूसरा सवाल आदिवासियों की अबादी 12 परसंट बाई और बैनों आदिवासि युवाओ आप जानते हो कि 90 अपसरों में से वो जो तीन आदिवासिय अपसर है वो हिंदुस्तान के बजट का कितना निद्ने लेते है मैं आपको अभी जो बताने जा रहा हूँ ये शर्म की बात है ये आदिवासियों पर अपमान है भाई और बैनों आदिवासि युवाओ अगर इंदुस्तान की सरकार सो रुपे खर्च करती है तो उसमें से आदिवासियों अपसर दस पैसे करने लेते हैं भाई और बैनों सो रुपे में से दस पैसे आदिवासियों अपसर डिसाइड करते हैं मतलब जीरो दशनलब जीरो एक परसेंट बजट का आप लोग डिसाइड करते हो अब जैसे ही मैंने ये बात उठाई आदिवासियों को वनवासि कहने वाले लोग एकदम कहते हैं इस देश में कोई जात नहीं इस देश में सिरफ गरीब है बाईयों मैंने वनवासि का मतलब जानते हुआ कोई बता सकता है मुझे यहाँ पर वनवासि का क्या मतलब होता है कोई बता सकता है अच्छा आदिवासि का क्या मतलब होता है बताईये बताईये आप बताईये आदिवासि का क्या मतलब होता है मैं आपको बताता हूँ आदिवासि का मतलब और आदिवासि युवाओं को यह अच्छी तरह सुनना चाहिए आदिवासि का मतलब वो लोग जो हिंदुस्तान के पहले मालिक थे मतलब यह जो पूरी जमीन दिख रही है आपको यह जो जमीन है यह सबसे पहले आदिवासि वर्ग की जमीन हुआ करती थी हिंदुस्तान में सबसे पहले आदिवासि हुआ करते थे भाईयों और मैंनों इस शब्द के अंदर बहुत गहरी बात चुपी हुई है आदिवासि का मतलब इस जमीन पे इन जंगलों पे जल पर आदिवासियों का पहला हक बनता है सही बात मतलब पहले मालक आप अब बीजेपी और नरेंद मोदी ने नया शब्द पना नहीं कहां से डूंड के लाएं वनवासि वनवासि का मतलब वो लोग जो जंगल में रहते हैं आपने वीडियो देखा उगा मत्यप्रदेश वाला देखा आपने जिसमें बीजेपी के नेता आदिवासि युवा पर पिशाप कर रहा है आपने देखा है देखा ना उस वीडियो को बीजेपी के लोगों ने वाइरल किया वो वीडियो दिल्ली तक पहुँच किया था मैंने देखा उसको बाई और मेनो आपने किसी बीजेपी के नेता को जानवर पर पिशाप करते हुए देखा है मैंने तो कभी नहीं देखा मगर आदिवासि पे बीजेपी के नेता को पिशाप करते हुए मैंने देखा है ये लोग कहते हैं इनके दिमाग में बात ये है ये सोचते हैं कि आपकी जगे जंगल के अंदर है और आपको जंगल से बाहर नहीं निकलना चाहिए और फिर 24 गंटा ये आपके जंगल को उठा के अधानी को देते हैं 20 साल में जंगल खतम हो जाएगा आपको कहेंगे भाईया आप तो जंगल के हो आपके तो कोई जगे नहीं रही चलो आओ शेहनों में भीक मंगो हमने चत्तिस गर में अंग्रेजी स्कूलों का जाल बिचा दिया है क्यों बिचाया हम कहते हैं आदिवासी युवाओं को ओबिसी युवाओं को दलितों को अंग्रेजी सीखनी चाहिए हिंदी सीखनी चाहिए और चत्तिस गरी सीखनी चाहिए अब आप पूछोगे भाईया तीन बाशा क्यों एक बाशा से हमारा काम हो जड़ा नहीं बाईयों और बहनों पहली भाशा चत्तिस गरी चत्तिस गर में आपको व्यपार करना हो चत्तिस गर में आपको किसे से बात करनी हो चत्तिस गरी काम आएगी आप यूपी गए दिल्ली गए बिहार गए वहाँ पे हिंदी चलेगी सभी बात है मगर मजएगी बात चुनो और मान लो अगर आदिवासी बच्चा या हो भी सी बच्चा कहे कि यार मैं तो अमरीका जाना चाहता हूँ मैं तो अमरीका की किसी बड़ी कंपनी में काम करना चाहता हूँ या मैं कंपनी खोल कर अमरीका में अपना माल बेचना चाहता हूँ तो कौन सी बाचा चलेगी भाईयों बैनो हिंदी चलेगी चतिस गड़ी चलेगी अंग्रेजी चलेगी तो हम कहते हैं हिंदी सीखने है सीखो चतिस गड़ी सीखो अंग्रेजी सीखो वो कहते हैं जंगल में रहते हो अंग्रेजी की क्या जरूरत ये फरक है हम चाहते हैं कि आपके बच्चे कोई भी सपना देखे उसको वो पूरा कर पाए हम चाहते हैं कि आदिवासी बच्चा एक दिन हवाई जाहस को देखे और कहें कि भाई मैं पाइलट बनना चाहता हूँ मैं हवाई जाज उनाना चाहता हूँ और उसको वो मौका मिले बच्चा एक देन कहे मैं बिजनस चालू करना चाहता हूँ व्यापार करना चाहता हूँ कंपनी खोलना चाहता हूँ सपना पूरा हो आदिवासी बच्चा कहे पिछड़ा बच्चा कहे मैं इंजिनियर बनना चाहता हूँ दलिख बच्चा कहे मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ सारे के सारे सपना पूरा कर पाएं BJP चाहती है अच्छा मज़ेगी बात सुनो BJP नेता आते हैं आपसे कहते हैं बाएं और बेनो अंग्रेजी मत पढ़ो 36 गड़ी मत सीखो हिंदी पढ़ो आप एक दिन काम करो खेर मिलते तो आपसे हैं नहीं मारे एक बार कोई BJP नेता हाथ आ जाए तो उससे पूछना भाईया एक बात बताओ आप हमें कह रहे हो कि हमें अंग्रेजी नहीं सीखनी चाहिए हमें हिंदी सीखनी चाहिए आपके जो बच्चे हैं क्या वो हिंदी मीडियूम में जाते हैं या अंग्रेजी मीडियूम में जाते हैं पता लगेगा सारे के सारे BJP के नेता English Medium School में पढ़ते हैं अमरीका में जाके यूनिवर्सिटी करते हैं लंडन में जाके पढ़ाई करते हैं और वहाँ पे व्यापार करते हैं और यह चाहते हैं कि हमारे आदिवासी भाईयों बेहनें पूपी सी बच्चे दलिड बच्चे को ये मौका ना मिल जाए ये उनमें अम्मे फर्क है अब मैं आपसे पूछता हूँ वो समय आपको याद होगा जब 36 गड़ में आदिवासीों पर गोली चलती थी जब आपके बच्चों को इनकाउंटर किया जाता था आपको याद है वो समय जब बीजेपी का यहाँ राज था बीजेपी का राज था तो तेन दूपत्त कितने का मिलता था कितने का देते थे आप दो हजार रुपए का आज कितने का है चार हजार और हम आपको चार हजार रुपए बोनस देने जा रहे हैं उसके लिए अब नरेंदर मोदी जी कहते है आपने क्या का शर्ब मोदी की गैरंटी मोदी की गैरंटी बोली ना मोदी की गैरंटी का मतलब सेंट परसेंट जूट है जो भी प्रधान मंतरी कह रहा है मैं आपको गैरंटी ने कह सकता हूँ कि जूट बोल रहा है जो आदमी देश को कह सकता है कि इस देश में जात ही नहीं है मैं गैरंटी के के कह रहा हूँ सारे के सारे शब्द जो उनके मूँ से निकल रहे हैं वो जूट है पंद्रा लाग रुपे हर बैंक अकाउंट में सच या जूट नोट बंदी जे काला दन मिट जाएगा सच या जूट किसान बिल से किसानों का फाइदा हुआ सच या जूट GST से छोटे भी आपा रहे होगा फाइदा हुआ सच या जूट किसानों को धान के लिए 36 गड़ में 2500 रुपे मिलेंगे सच या जूट 36 गर्ड के किसानों का कर्जा माफ होगा सच या जूट सच किसने बोला जूट किसने बोला जूट नरेंदर मोदी ने बोला सच कॉंग्रेस पार्टी और राहूल गांदी ने बोला अच्छा भईया एक और बात बताओ आज धान के लिए किसान को कितना मिलता है 2500 मिलता है 2500 मिल रहे है मारकेप में आज कल 2500 मिल रहा है आपको कितना मिल रहा है 2640 या आपने हमसे मंगा आपने कहा कि हमें 2640 चाहिए नहीं आटोमेटिक हमने कर दिया बिना पूछे किसी किसान ने नहीं पूछा हमने कहा 2500 कमें 2640 हो जाएगा और मैं आपको इस टेट से कहना हूँ यह बढ़ता जाएगा रुकेगा नहीं यह 36 गर के किसानों यह 3000 से जादा जाएगा जाता जाएगा क्योंकि हम आपके दिल के बात आपकी चोट आपका दर्द समझते हैं इसलिए यह बढ़ता जाएगा 23,000 करोर रुपे हमने 36 गर के किसानों को किसान न्याई योजना में दिया है भाई और बेनों आपने मांगा नहीं आपने हमें यह नहीं का कि 23,000 करोर रुपे 34 गर के किसान को दो नहीं हमने का नहीं भाईया हमें देना है क्यों मैं बताता हूँ हम जानते हैं जब हम 36 गर के किसान के जेब में 2500 रुपे डालते हैं तो 36 गर का किसान उस पैसे को गाउं में खर्च करता है अमरीका में खर्च नहीं करता जापान में खर्च नहीं करता अदानी जैसे दुबाई में खर्च नहीं करता 36 गर्ड के गाउं में किसान उसका प्रेयुक करता है हम आज 7000 रुपए मजदूर को दे रहे हैं चुनाब बाद 10,000 रुपए हो जाएगा लिख लो क्यों? क्योंकि हम जानते हैं जब हम किसान के जेब में पैसा डालते हैं मजदूर के जेब में पैसा डालते हैं वो एक दम जाके उस पैसे को खर्च करता है कहां खर्च करता है? शेहरों के छोटे छोटे कजबों में गाउं की छोटी सी दुकानों में पैसा सीधा छोटे दुखांदार के पास जाता है और गाउं की और छोटे शेरों की अर्द्वबस्ता चालू हो जाती है सब को फाइदा होता है जब नरेंद्र मोदी जी की सरकार आती है रमन सिंग की सरकार आती है वो किसान को एक रुपया नहीं देते मजदूर को एक रुपया नहीं देते हैं मनरेगा बंद कर देते हैं वो कंट्रैक्टर्स को अरब पतियों को पैसा देते हैं अदानी जी को पैसा देते हैं कंट्रैक्टर्स बड़े-बड़े कंट्रैक्टर्स क्या करते हैं पैसे को लंडन बेच देंगे जापान बेज़ देंगे, अमरीका बेज़ देंगे, आपको कोई फाइदा नहीं होता हम गरीबों को पैसा देते हैं किसानों को देते हैं मज़़ूरों को देते हैं और जब हम किसानों, मज़़ूरों को देते हैं छोटे विया पानियों को मिलता है यहाँ छोटे वियापारी भाई है मुझे पता दो GST से फाइदा हुआ नहीं हुआ किसका हुआ फाइदा अधानी का अधानी का फाइदा हुआ आधिवासियों से हमने वाइदा किया था आप से बिना पूछे आपकी ग्राम सबा से बिना पूछे आपकी जमीन ने ली जा सकती ट्राइबल बिल पैसा कानून इसमें लिखा था कि भाईया कोई भी हो अधानी हो कोई और हो हमें कोई फर्क नी पड़ता अगर आधिवासियों से जमीन लेनी है वो आधिवासियों हिंदुस्तान के पहले मालिक है अगर उनसे जमीन लेनी है दलितों से पिछ़़ों से जमीन लेनी है तो जाकर ग्राम सबा से पहले पूछे नरेंदर मोधी जी कहते हैं नहीं कोई ज़रूरत नहीं पैसा कानून रद कर दिया आधिवासि बिल रद कर दिया जमीन अधिकरन बिल रद कर दिया कहते हैं अगर हमें चाहिए जमीन उठा के ले जाएं 36 गड़ में बिना पूचे जमीन नहीं ली जा सकती करनातक में बिना पूचे जमीन नहीं ली जा सकती राजिस्तान में नहीं ली जा सकती हिमाचल में नहीं ली जा सकती क्यों? क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बाईयों और बैनों गुजरात में अधानी को जितनी भी जमीन चाहिए जितनी भी जमीन लाकों एकर जमीन चाहिए, लाकों एकर लो कोई ग्राम सभा से पूछने की ज़रत नहीं वहाँ पे उन्होंने मूर्ती बनाई सारे आधिवासियों से बिना कोई कॉंपनसेशन, बिना कुछ पूछे, जमीन उठा के ले गए खदानी जी को पकड़ा दी स्टैचू बनाने में लगा दी स्टैचू बनाओ जरूर बनाओ मगर जो आधिवासियों का हक है जो उनकी जमीन है, उसका कॉंपनसेशन उनको दो, उनसे पूछ के जमीन लो यह उनकी सोच में हमारी सोच में फरक है अब देखिए आकरी बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ यहाँ पे नंद कुमार पटेल जी के बेटे चुनाव लड़ रहे हैं इधर आओ देखो अब मैं आपको एक चीज आपको एक चीज बताना चाहता हूँ और यह बात आप यह बात आप अच्छी तरह सुनो और समझो इनके पिता की हत्या की गई इनके पिता शहीद है सरी बात यह पूरा च्छतिस गण मानता है अगर इनके पिता की मृत्यू नहीं होती तो इनके पिता आज चीफ मिनिस्टर होते यह सचाई है अब मैं आपको इनके पिता के बारे में कुछ कहना चाहता हूँ मैंने कॉंग्रेस पार्टी में बहुत नेता देखे है नंद कुमार पटेल कॉंग्रेस पार्टी का एक सबसे अच्छा सिपाई था मेरा उनसे परिचे कैसा हुआ कैसे हुआ मैं आपको बताना चाहता हूँ मैं आपको बताना चाहता हूँ जब भी मुझसे कोई मिलने आते थे या आते हैं तो मैं थोड़ा उनके बारे में थोड़ा सा इंफर्मेशन ले लेता हूँ रिपोर्ट लिखवा लेता हूँ पता लगाता हूँ यह है कौन और अगर मुझे वो वियक्ती अच्छे लगे तो मैं थोड़ा और चेक तराता हूँ तो जब ननकुमार पटेल जी मुझसे मिले पहली बार मुझे उनमें गहरा ही दिखी तो मैंने अपने आफ्रिस के लोगों से कहा कि देखो एक काम करो नन्द कुमार पटेल के बारे में उनकी थोड़ी हिस्ट्री जो है कॉंग्रेस में कैसे आए क्या क्या काम किया बिचारदारा के लिए लड़ते हैं ये पता लगा के मुझे बताओ उन्होंने रिपॉर्ट लिखी रिपॉर्ट में क्या लिखा था मैं आपको बताना चाहरा हूँ रिपॉर्ट में लिखा था कि एक बार चुनाओं में 40-50 साल पहले मध्यप्रदेश में उस तमें मध्यप्रईश था मध्यप्रदेश में कॉंग्रेस पार्टी बहुत बुरी तरह चुनाओं रही और जब सारे के सारे MLA बहुत सारे MLA बहुत बड़े नेता हार गए तो कॉंग्रेस के जो सीनियर नेता थे इंदरा गांधी जी थी उन्होंने लिस्ट निकल वाई कि भाईया पोलिंग बूथ में कॉंसे कॉंसे पोलिंग बूथ में कॉंग्रेस पार्टी हारी है और कॉंसे कॉंसे पोलिंग बूथ में कॉंग्रेस पार्टी जीती है तो आकड़े नकाले गए और एक पोलिंग बूथ में पूरे प्रदेश में कॉंग्रिस पार्टी हार गई एक पोलिंग बूत में सेंट परसेंट वोट कॉंग्रिस को मिला फिर इंद्रा गांदी जे ने का भई यह कौन सा बूत है यह और यह कौन है जिसने इस चुनाओं में जहां सारे के सारे सीनियर नेता हार गए यह कौन है जिसने अपने गाओं में कॉंग्रिस पार्टी को सो में से सो वोट दिलवा दिये सुनो सुनो तो फिर बिल्ली से एक आदमी आता है नंद कुमार पतेल के गाओं में जाता है बिना नंद कुमार पतेल को बताए और कहता है कि भईया यहां पे तुम लोगों ने कॉंग्रिस को वोट दिया सारे के सारे ने लोगों ने कॉंग्रिस को वोट कैसे दे दिया तो लोग वहां कहते हैं देखे यहां पे तो हम सिर्फ Congresse वालों को गाओं के अंदर आने देते हैं और कोई आई नहीं सकता यहां पर तो वियक्ति नहें कहा मतलब यह कैसे हो रहा है और उन्हें नहें कहा कि हमारा यहां पे एक युवा नेता है Congress का नेता है सारigor का सारा गाओ उसके साथ Congress Party को vote देता है नंत कुमार पतेल तीन बार प्रधान बने सही बात बाई और बेनों आप जानते हो कि लोक सबागा चुनाओ तीन बार जितना असान होता है विदान सबागा चुनाओ तीन बार जितना असान होता है मगर प्रधानी का चुनाओ तीन बार जितना मुश्किल होता है कितनी बार MLA का चुनाओ लड़ेवो कितनी बार जीते तीन बार प्रधानी तीन बार जीते पांच बार MLA का चुनाओ पांच बार जीते और खून में कॉंग्रेस पाइटी की विचार धारा थी किसी ना किसी दिन उनके हत्यानों को मैं पकड़ के आपके सामने खड़ा कर दूँगा ये मैं आपसे इसलिए कहना हूँ क्यूकि नंद कुमार पटेल के साथ अन्याय हुआ मैं आम तोर से चुनाओ के बाशन में ऐसी बात नहीं बोलता हूँ मैं ये बात आपके सामने इसलिए रख रहा हूँ क्यूकि नंद कुमार पटेल के बेटे चुनाओ लड़ रहे हैं और मैं चाहता हूँ कि आप इनको भारी बहुमत से पूरा दम लगा के यहां चुनाओ जिता है धन्यवाद जैहिन